फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा, अड़सठवीं bpsc के लिए paid Telegram daily target batch start कर दिया जा चुका है। डेली टारगेट बैच में देखिए डेली टारगेट्स और रिवीजन आपको इसमें करवाए जाएंगे। टारगेट करने के बाद बिहार स्पेशल सारा पीडीएफ यहाँ पे दिया जाएगा, चाहे हिस्ट्री पॉलिटी ज्योग्राफी हो या करंट अफेयर्स हो, सब कुछ यहाँ मिल जाएगा। अलग अलग कोचिंग संस्थान इनके जो Practice Set मार्केट में आते हैं लाइक आस्था परफेक्शन दृष्टि, तो जैसे जैसे मार्केट में इनके Practice Set आएंगे वो भी आपको यहाँ पे अवेलेबल करवाया जाएगा। हमारे हैंड रिटन नोट्स भी मिल जाएंगे और साथ ही साथ सारे सब्जेक्ट के जो इंपॉर्टेंट पीडीएफ है आपको हमारे ग्रुप में मिल जाएगा। यानी कि हमारे ग्रुप में आने के बाद आपको और कुछ भी करने की जरूरत नहीं, आपको सब कुछ यहाँ पे अवेलेबल करवा दिया जाएगा। करंट अफेयर्स का भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ जो सब कुछ मिल जाएगा। यहाँ पे आप लोग व्हाट्सएप के ऊपर में आप लोग मैसेज करेंगे, पेमेंट डिटेल जान लेंगे और पेमेंट करने के बाद स्क्रीनशॉट भेजेंगे, फिर आपको ऐड कर लिया जाएगा ग्रुप के अंदर में।
Hello everybody, welcome you all to mission competition. मैं राहुल आप सभी का स्वागत करता हूं। सो फ्रेंड्स देखिए, कल बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था आप सभी का कि हमको पीडीएफ चाहिए टेस्ट सीरीज़ का जो चल रहा है अभी हमारा परफेक्शन का। मैंने आपको पहले ही बता दिया है, ये जो Perfection IAS का जो टेस्ट सीरीज़ है ये आपको हमारे पेड ग्रुप में ही दिया जाएगा, ठीक है। हमारा जो पेड ग्रुप है वहीं पे इनको पेड मेंबर्स के लिए ही ये है, तो आप अगर इसको लेना चाहते हैं आप उस ग्रुप में जुड़ जाइए। और सिर्फ Perfection IAS का ही नहीं, जैसे जैसे हमारे और भी जो, अ, सेट्स आएंगे, जैसे दृष्टि का हो, Perfection IAS हो, आस्था हो, तो इनका जैसे जैसे टेस्ट आएगा मार्केट में वो भी वहाँ पे प्रोवाइड करवाया जाएगा। वीडियो से पहले इंट्रोडक्शन में आपने देखा होगा सारा कोर्स का डिटेल दिया गया है, तो दिए गए नंबर के ऊपर में या नीचे भी जो स्लाइड पे नंबर चल रहा है इसके ऊपर में आप लोग मैसेज करिए, पेड ग्रुप का आप लोग प्राइस जान लीजिए, फिर आप लोग उसमें ऐड हो जाइए और आपको सारे के सारे जो अपकमिंग हमारे टेस्ट दिए जाएंगे वो आपको ग्रुप में वहाँ पे दे दिया जाएगा। और जो फ्री वाले टेस्ट होंगे जैसे कि Edu Teria हो गया, प्लेटफॉर्म हो गया, वो हमारे Telegram Channel पे अपलोड होता रहता है, वहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए इसको हम लोग बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। हमारा सेट नंबर दो है आज का हमारा ये टेस्ट, और सेट नंबर दो को हम लोग करते हैं जूम और फिर हम लोग करेंगे। देखिए ध्यान दीजिएगा, ये बाइलिंगुअल टेस्ट है तो हम लोग हिंदी वाला ही डील करेंगे। इंग्लिश वाले जो भी बच्चे हैं वो जो आप लोग पेड ग्रुप में हमारे जुड़िएगा, वहां से जब इसको डाउनलोड करिएगा वो आप लोग इसको देख पाएंगे, इंग्लिश हिंदी दोनों में ही, ठीक है। चलिए इसको मैंने कर दिया जूम और यहां से हमारा आ जाता है पहला नंबर सवाल क्या है, देखिएगा। मद्रास में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिवास के स्थान को किस नाम से जाना जाता था? ध्यान दीजिएगा, मद्रास में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिवास के स्थान को फोर्ट सेंट जॉर्ज के नाम से ये जाना जाता था, ठीक है। इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा। थिकनेस थोड़ा सा कम कर दिया जाए। चलिए भाई नंबर दो देखते हैं हम लोग। किस गुजराती व्यापारी ने वास्को डिगामा का कालीकट तक मार्गदर्शन किया था? तो वास्को डिगामा कालीकट तक मार्गदर्शन जो है अब्दुल मजीद नामक ये एक था गाइड, उसने करा था।
नंबर तीन, निम्नलिखित में से किस शहर को अंग्रेजों ने भारत का सरताज कहा है? तो अंग्रेजों ने भारत का सरताज कहा है मुंबई को। बी हमारा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नंबर चार, सत्रह के बक्सर के युद्ध में ईस्ट इंडिया कंपनी के विरुद्ध किन शासकों का गठजोड़ था? तो ईस्ट इंडिया कंपनी के विरुद्ध जो शासकों का गठजोड़ था वो था देखिए मीर कासिम, सिराजुद्दौला, सुजाउद्दौला और शाह आलम द्वितीय। बी सही हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग नंबर पांच, यांडब की संधि किसके बीच हुई थी? यांडब की संधि की बात हो रही है, ध्यान दीजिएगा ये हुआ था ब्रिटिश तथा बर्मा के बीच में, है ना, यांडब की संधि। क्लियर। नंबर छह, किस मराठा ने अंग्रेजों के साथ सूरत की संधि की थी? तो अंग्रेजों के साथ सूरत की संधि किसने करी थी? रघुनाथ राव जी ने अंग्रेजों के साथ सूरत की संधि की थी, ठीक है। चलिए भाई आगे हम लोग बढ़ते हैं। हमारा है नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सात, क्या बोल रहा है देखिएगा। अंग्रेजों ने भारत पर रूसियों के आक्रमण के भय से किस राज्य का अधिग्रहण किया था? किस राज्य का इन्होंने अधिग्रहण किया, यहां पे यह बताना है। चलिए सेवन का हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, यह हमारा अगर हम बात करें सेवन का तो यूरोप और एशिया में, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा, यूरोप और एशिया में अंग्रेजों के द्वारा जो है अंग्रेजों और रूसियों के बीच में शत्रुता हुई थी, उसके वजह से ये सारी चीज़ें हुई थी। तो हमारा अगर हम बात करें कि अंग्रेज भारत पर रूसियों के आक्रमण के भय से किस राज्य पर अधिग्रहण इन्होंने करा था, तो देखिएगा, ध्यान रखिएगा, यहाँ अपना कश्मीर का रीजन हो जाएगा, पंजाब, असम हो जाएगा, तो हमारा ई हो जाएगा एक से अधिक। आठ नंबर देखिए, भू राजस्व में रैयतवाड़ी प्रयोग का प्रारंभ किसके द्वारा किया गया? रैयतवाड़ी प्रयोग का प्रारंभ जो है किसके द्वारा किया गया था? ये किया गया था अलेक्जेंडर रीड के द्वारा, ठीक है। बी हमारा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाता है। अरे यार, या तो ज़्यादा मोटा हो जाता है या तो ज़्यादा पतला हो जाता है। नंबर नाइन देखते हैं, किस आयोग समिति ने धन के निर्गमन के मुद्दे पर दादा भाई नौरोजी से प्रश्न किया था? किस आयोग या समिति ने यह काम किया था? तो ये किया था देखिएगा वेल्वी समिति ने, डी करेक्ट होगा। नंबर दस, निम्नलिखित में से किसके बारे में यह माना गया है कि वह अठारह सौ सत्तावन में ब्रिटिश के विरुद्ध षड्यंत्रकारी सन्यासियों और फकीरों का नेता था? अगर हम बात कर ले किसके द्वारा ये बोला गया है, मतलब किसके लिए बोला गया है, तो नाना साहेब के लिए कहा गया है ये। डी करेक्ट हो जाएगा। चलिए नंबर ग्यारह देखते हैं हम लोग।
नंबर ग्यारह में क्या बोल रहा है? अखिल भारतीय किसान सभा जिसकी बैठक विजयवाड़ा 1944 में हुई थी, उसका निर्वाचित अध्यक्ष कौन था? अखिल भारतीय किसान सभा का बात हो रहा है, ठीक है। उसका निर्वाचित सदस्य कौन था? तो देखिए सहजानंद सरस्वती जी थे। ओके, ट्वेल्व, चार फरवरी 1928 को किसने बारदोली सत्याग्रह स्टार्ट किया था? बारदोली सत्याग्रह की बात कर ले, ये स्टार्ट किया था वल्लभ भाई पटेल जी ने। बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। सूरत के गुजरात से इन्होंने स्टार्ट किया था, कब? 1928 में। ओके, चलिए थर्टीन देखिएगा, दीनबंधु मित्र ने अपना नाटक नील दर्पण किस विषय वस्तु के संदर्भ में लिखा है? तो दीनबंधु मित्र ने ये लिखा है, देखिएगा, नील उत्पादक किसानों का उत्पीड़न के संबंध में इन्होंने अपना ये नाटक डेडिकेट किया है, उसी के ऊपर इनका नाटक केंद्रित है। फोर्टीन, किस जनजाति विद्रोह के संदर्भ में यह कहा जाता है कि इस विद्रोह को पेशवा बाजीराव द्वितीय तथा उनके प्रतिनिधि त्रयंबक जी दांगलिया ने प्रोत्साहित किया था? ये कहा जाता है किसके बारे में? देखिएगा, भील विद्रोह के बारे में। बी करेक्ट होगा। पंद्रह देखिए, निम्नलिखित में से किसने 1815 में आत्मीय सभा की स्थापना की? तो 1815 में आत्मीय सभा की स्थापना किसने की थी? देखिएगा, राजा राम मोहन रॉय ने इसकी स्थापना करी थी, ठीक है, सी करेक्ट होगा। सिक्सटीन, यंग बंगाल आंदोलन है ना, इसका प्रवर्तक निम्नलिखित में से कौन था? तो यंग बंगाल आंदोलन इसका प्रवर्तक था हेनरी विवियन डेरोजियो। ए हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। देखिए नाइनटीन्थ, नाइनटीन्थ सेंचुरी की बात है, तो इसमें देखिए तृतीय दशक के अंतिम वर्ष की बात है। उस समय बंगाल के बुद्धिजीवियों के बीच में एक रेडिकल ग्रुप संगठित हुआ था जिसके विचार अधिक क्रांतिकारी थे और इस आंदोलन को यंग बंगाल आंदोलन के नाम से भी तब जाना गया था। ओके, और यंग बंगाल आंदोलन का जो प्रवर्तक कौन था? हेनरी विवियन डोरोजियो थे। ओके, सेवनटीन देखिए, भारतीय ब्रह्म समाज का संस्थापक कौन था? तो भारतीय ब्रह्म समाज का संस्थापक अगर हम बात कर ले कौन था, देखिए तो केशव चंद्र सेन हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ बात हो रही है भारतीय ब्रह्म समाज, सिर्फ ब्रह्म समाज नहीं हो रहा है, राजा राम मोहन रॉय आप लोग मारे हो गए। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, सवाल पहले समझिएगा, आप लोग फालतू में हल्ला करते हैं, है ना, क्वेश्चन पहले अंडरस्टैंड करिए। वर्ष नाइन, अ, अठारह सौ अट्ठाईस में, पहले तो यहाँ पे जान लीजिए 1828 में, कब? 1828 में जो है राजा राम मोहन रॉय ने ब्रह्म समाज की स्थापना कलकत्ता में की थी, जिसके बाद ब्रह्म समाज इसको कहा गया। ब्रह्म समाज को विचारों को लेकर 1865 में केशव चंद्र सेन और देवेंद्र नाथ टैगोर के बीच में मतभेद हुआ, विवाद हुआ, और जिसके बाद से परिणाम स्वरूप केशव चंद्र सेन ने मूल ब्रह्म समाज से अलग होकर साल 1866 में, कब? 1866 में औपचारिक रूप से भारतीय ब्रह्म समाज की स्थापना की और बाद में स्थापित ब्रह्म समाज को आदि ब्रह्म समाज कहा जाने लगा। मतलब जो पहले से एग्जिस्टिंग ब्रह्म समाज था उसको आदि ब्रह्म समाज कहा जाने लगा और केशव चंद्र सेन ने 1866 में ये भारतीय ब्रह्म समाज जो है इन्होंने इसको स्टार्ट किया। ओके, ध्यान रखिएगा इस बात का। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं हम लोग 18 नंबर। हाँ, नरबलि प्रथा को समाप्त करने के लिए कानून किसके शासन काल में बनाया गया था? तो ये जो नरबलि समाप्त करने के लिए जो कानून बनाया गया था, अगर हम बात करें, ठीक है, ये सत्रह सौ पंचानवे से अठारह सौ दो के बीच में ये कानून बनाए गए थे और उन्हें सख्ती से बेंटिक और हार्डिंग ने लागू किया था, ठीक है, बेंटिक ने और हार्डिंग ने इसको लागू किया था। हार्डिंग ने नरबलि प्रथा को खत्म करने के लिए भी कानून बनाया था और गोंड नाम की जो है आदिम जनजाति ये इस चीज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रचलित थी, ठीक है। तो बेंटिक और हार्डिंग की बात हो रही है, ठीक है, तो विलियम बेंटिक हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। हार्डिंग ऑप्शन में नहीं है, अदरवाइज हम लोग ई मारते हैं। चलिए नाइनटीन, बनारस में केंद्रीय हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? इसकी स्थापना करी गई थी एनी बेसेंट के द्वारा। क्लियर। चलिए भाई बीस नंबर देखिएगा, ब्रिटिश सरकार अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में एज ऑफ कंसेंट एक्ट पारित किया, जिसमें विवाह की न्यूनतम आयु का निर्धारण किया गया। इस कानून का किस राष्ट्रवादी ने विरोध किया था? एज ऑफ कंसेंट एक्ट का ये विरोध किया था बीजी तिलक जी ने। सी करेक्ट होगा। क्लियर। इक्कीस देखिएगा, देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ब्लर टाइप का है, पीडीएफ जो है इसका स्कैन अच्छे से हुआ नहीं है, तो थोड़ा सा आप लोग मैनेज कीजिएगा। मैं आपको क्वेश्चन पढ़ के बताता हूँ, आप लोग बस कॉन्सेंट्रेट कीजिए। ओके, इक्कीस, बनारस में प्रथम संस्कृत कॉलेज की स्थापना किसने की? ओके, प्रथम संस्कृत कॉलेज की स्थापना किसने की? देखिए ये स्थापना किया था जोनाथन डंकन ने, ए करेक्ट होगा। बाईस देखिएगा, अठारह सौ छियासठ में दादा भाई नौरोजी द्वारा लंदन में निम्नलिखित में से कौन से संघ संस्था की स्थापना की गई थी? इसकी स्थापना की गई थी देखिए द ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की। क्लियर। चलिए तेईस देखिएगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन होने के तुरंत बाद ब्रिटिश राष्ट्रवादी के प्रति संशयालु हो गए। निम्नलिखित में से किसने कहा कि कांग्रेस केवल विशिष्ट वर्ग सूक्ष्म जनसंख्या का ही प्रतिनिधित्व करती है? <coughs> सॉरी, हाँ जी, तो इसका करेक्ट हमारा आंसर हो जाएगा 23 का लॉर्ड डफरिन हो जाएगा। क्लियर। चलिए, लॉर्ड डफरिन का स्टेटमेंट था कि कांग्रेस जो है सिर्फ कुछ वर्ग का ही प्रतिनिधित्व करती है। हाँ, निम्नलिखित में से किस राजनेता ने परंपरागत धार्मिक उत्थान का उपयोग राष्ट्रवादी विचार के प्रचार प्रसार के लिए किया? देखिए इसका जो यूज किया अगर हम बात कर ले तो ये क्या था, बाल बाल गंगाधर तिलक जी ने, बी करेक्ट होगा। पच्चीस, स्वदेशी आंदोलन की किन जगहों पर तीव्र प्रतिक्रिया हुई? तो तीव्र प्रतिक्रिया जो है अगर हम बात करें, देखिए अंग्रेज द्वारा ये जो है उन्नीस सौ पाँच में जो बंगाल विभाजन हुआ था उसी की वजह से स्वदेशी आंदोलन भी स्टार्ट हुआ, ठीक है, जिसके वजह से काफ़ी ज़्यादा विरोध हुआ और इसका सर्वाधिक तीव्र प्रतिक्रिया बंगाल में हुआ था और इसके साथ ही यह विरोध पूना, बम्बई, पंजाब, दिल्ली, मद्रास में भी फैल गया था। इसलिए हमारा जो है ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, बंगाल हो जाएगा, महाराष्ट्र हो जाएगा, बिहार भी होगा, सब जगह मोटा मोटी ये फैल गया था। क्लियर। चलिए छब्बीस, स्टार्ट बंगाल से हुआ था लेकिन फैल सब जगह गया था। ब्रिटिश सरकार द्वारा बंगाल के विभाजन को किस वर्ष रद्द किया गया? इसको कब रद्द किया गया था? 1911 में। ओके, चलिए नंबर 27 देखिएगा। नंबर 27 में क्या बोल रहा है? अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के संस्थापक सदस्यों में कौन शामिल थे? इसमें कौन शामिल थे अगर हम बात कर ले तो देखिए नवाब सलीमुल्लाह खां के नेतृत्व में इसका संचालन किया गया था और आगा खां और नवाब मोहसिनुल मुल्क भी इसके संस्थापक सदस्य में शामिल थे। ठीक है, ओके, मोहसिनुल मुल्क, आगा खां, तो हमारा क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा। ठीक है, चलिए भाई आगे बढ़ते हैं हम लोग। 28, अखिल बंगाल सविनय अवज्ञा परिषद का गठन निम्नलिखित में से किसने किया था? इसका गठन किया था किसने? जे एम सेन गुप्ता ने। ठीक है, अखिल बंगाल सविनय अवज्ञा परिषद का। क्लियर। 29 कुछ ज़्यादा ये ब्लर है, मैं आपको बोल रहा हूं, आप लोग बस कंसंट्रेट करिएगा। क्रांतिकारी आतंकवाद की पैरवी करने वाले प्रमुख समाचार पत्र संध्या और युगांतर कहाँ से प्रकाशित होते थे? संध्या और युगांतर नामक जो ये पेपर थे, न्यूज़पेपर, कहाँ से पब्लिश होते थे? देखिए ये दोनों ही बंगाल से होते थे पब्लिश। क्लियर। चलिए भाई आगे हम लोग बढ़ते हैं नंबर तीस। तीस नंबर देखिएगा, दक्षिण अफ्रीका में संघर्ष के दौरान महात्मा गांधी द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा समाचार पत्र शुरू किया गया था? तो इनके द्वारा जो समाचार पत्र स्टार्ट किया गया था वो था देखिए इंडियन ओपिनियन। ठीक है, साउथ अफ्रीका में संघर्ष के दौरान इन्होंने इंडियन ओपिनियन नामक पत्रिका स्टार्ट की थी। 31, किस राष्ट्रवादी नेता ने सबसे पहले इस तथ्य को पहचाना कि राष्ट्रीय आंदोलन में निम्न वर्ग, किसान, मजदूर, दस्तकार महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं? ये सबसे पहले इस चीज को समझा था बीजी तिलक जी ने। डी करेक्ट होगा। क्लियर। नेक्स्ट है 32, महात्मा गांधी ने वांछित उद्देश्य के प्राप्ति के लिए भूख हड़ताल की अपनी पद्धति का सर्वप्रथम प्रयोग कहाँ व कब किया था? इन्होंने ये प्रयोग किया था देखिएगा दक्षिण अफ्रीका के केप टाउन में वर्ष 1906 में। तो हमारा डी एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे I know आप सभी लोग, ज़्यादातर लोग बोलेंगे क्या चंपारण, तो चंपारण प्रथम सत्याग्रह था इनका, लेकिन भूख हड़ताल का जो पहला इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था दक्षिण अफ्रीका केप टाउन में इन्होंने करा था 1906 में। ठीक है, नंबर 33 देखते हैं हम लोग क्या बोल रहा है। 1919 के जालियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में किस विख्यात व्यक्ति ने ब्रिटिश सरकार द्वारा प्रदान की गई नाइट की उपाधि लौटा दी थी? तो इसकी उपाधि किसने लौटा दी? देखिएगा रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। बी करेक्ट होगा। ओके, 34, कांग्रेस में इनमें से किसने समाजवादी दृष्टिकोण का प्रतिनिधित्व किया था? तो इसमें से कांग्रेस में, कांग्रेस में जो समाजवादी दृष्टिकोण का प्रतिनिधित्व किसने किया था? नरेंद्र देव जी ने करा था। बी करेक्ट होगा। 35, फीनिक्स बस्ती का संस्थापक इनमें से कौन था? फीनिक्स बस्ती का संस्थापक, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा देखिए महात्मा गांधी। 36, घनश्याम दास, घनश्याम दास बिरला, अंबालाल साराभाई, बालचंद्र हरि हीराचंद में कौन सी बात सामान्य थी? इन तीनों में कॉमन कौन सा बात था? देखिए इन तीनों में जो कॉमन बात थी, अगर हम बात कर ले, ये भारतीय उद्योगपति थे ये लोग, बी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, थर्टी सेवन देखिएगा, दक्षिण भारत के चार भाषाई क्षेत्रों में कौन सा असहयोग आंदोलन 1921-22 से अप्रभावित रहा था? तो ये अप्रभावित कौन रहा था? देखिए कर्नाटक रहा था। थर्टी एट, सविनय अवज्ञा आंदोलन दौरान निम्नलिखित में से किस रियासत ने कांग्रेस का समर्थन नहीं किया था? तो इनमें से कांग्रेस समर्थन किसने नहीं किया था? देखिएगा मैसूर ने नहीं किया था, भावनगर, जूनागढ़, काठियावाड़ इन सब ने करा था। चलिए नंबर थर्टी नाइन देखते हैं। कैबिनेट मिशन प्लान ने भारत के लिए निम्नलिखित में से किस पर विचार किए थे? तो इन्होंने जो विचार किया था, देखिए महासंघ पे इन्होंने विचार किया था कैबिनेट मिशन प्लान ने। क्लियर? चलिए नेक्स्ट देखते हैं नंबर चालीस, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान गोलमेज सम्मेलन के रूप में जानी जाने वाली बैठक की श्रृंखला मुख्यतः किस पर चर्चा के लिए आयोजित की गई थी? तो ये जो आयोजित की गई थी, देखिएगा स्वतंत्रता को मंजूरी देने के लिए इसका आयोजन हुआ था। ओके, इकतालीस देखिएगा क्या बोल रहा है, 1927 की बटलर कमेटी का उद्देश्य क्या था? 1927 का जो है ना बटलर कमेटी, इसका मेन एम क्या था? तो इनका एम था भारत सरकार एवं देसी रियासतों के बीच संबंध सुधारना। डी करेक्ट होगा। बयालीस, निम्नलिखित में से कौन सा हमारे राष्ट्रध्वज के डिजाइन से संबंधित है? इनमें जो राष्ट्रध्वज के डिजाइन से संबंधित है अगर हम बात करें, देखिए ये बनाया था पिंगली वेंकैया जी ने, ए करेक्ट हो जाएगा, इन्हीं के द्वारा हमारा राष्ट्रध्वज डिजाइन किया गया था। चलिए सितंबर 1939 में प्रारंभ हुए द्वितीय विश्व युद्ध में कांग्रेस किस शर्त पर अंग्रेजों को सहायता देने को तैयार हुई थी? तो ये तैयार हुए थे युद्ध समाप्ति के बाद भारत को स्वतंत्र कर दिया जाए, इसी शर्त पे इन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया था। 44, हिंदू महासभा की स्थापना कब हुई थी? तो हिंदू महासभा की स्थापना की बात कर ले, देखिएगा ये साल 1915 में हुआ था, बी सही हो जाएगा। 45 देखिए, मुस्लिम लीग ने प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस कब मनाया था? डायरेक्ट एक्शन डे है ना, ये इन्होंने मनाया था 16 अगस्त 1946 को। 46, भारत में कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किस वर्ष हुई? तो भारत में कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना की बात कर ले भाई, तो ये 1925 में हुआ था। कब हुआ था? 1925। 1925 में जो है कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना हुई थी। इसके अलावा देश में अनेक भागों में मजदूर किसान पार्टियां भी 1925 में बनी थी। तो हमारा ऑप्शन में 1925 है ही नहीं, ई हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए सैंतालीस देखिएगा, कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना किसके नेतृत्व में की गई? तो कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना जो है ये किसके नेतृत्व में किया गया भाई? तो देखिए आचार्य नरेंद्र देव एवं जयप्रकाश नारायण जी के नेतृत्व में किया गया, तो बी सही होगा।
नंबर 48 देखते हैं। देखिए उन्नीस सौ उनचालीस में सुभाष चंद्र बोस और उनके वामपंथी समर्थकों द्वारा किस संगठन की स्थापना की गई? इसकी स्थापना हुई थी देखिए फॉरवर्ड ब्लॉक का, ठीक है, ए करेक्ट होगा। 49 गांधी जी को किसने इस बात के लिए राजी किया कि नमक सत्याग्रह को पुरुष तक सीमित ना रखा जाए? देखिए ये राजी किया था कमला देवी चट्टोपाध्याय ने। ओके, डी करेक्ट होगा। 50 देखिएगा, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन दौरान मंजरी सेना व वानर सेना का गठन कब किया गया? तो मंजरी सेना और वानर सेना का गठन जो है देखिए ये सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान किया गया, तो हमारा बी एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। गाइज अगर आप लोगों को अब तक हमारा वीडियो अच्छा लगा है कमेंट करके अपने राय हमारे साथ शेयर करिए, and if you like our video then do subscribe also, ठीक है, तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। चलिए 51 देखते हैं हम लोग क्या बोल रहा है। निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की मांग औपचारिक रूप से रखी थी? तो पूर्ण स्वराज की मांग इन्होंने औपचारिक रूप से देखिए लाहौर अधिवेशन में इन्होंने रखी थी, सी करेक्ट होगा। बावन देखिए, नौसेना विद्रोह निम्नलिखित में से किस जहाज से शुरू हुआ था? तो नौसेना विद्रोह जो है ये स्टार्ट हुआ था एच एम आई तलवार से, यानी कि है ना एच एम आई तलवार नामक ये जो जहाज है उसी से स्टार्ट हुआ था। 53 निम्नलिखित में से किसे भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है? तो भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता देखिए चार्ल्स मेटकॉफ को जो है भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है। 54 भवानी मंदिर की रचना की गई, भवानी मंदिर इसकी रचना करी गई थी देखिए अरविंद घोष के द्वारा, ए एब्सोल्यूट करेक्ट हमारा यहाँ हो जाएगा। देखिए भवानी मंदिर या देवी भवानी का मंदिर को एक गुमनाम पत्रिका के रूप में अरविंद घोष द्वारा लिखा जाता था, ठीक है। अरविंद घोष एक योगी और दार्शनिक थे और इन्होंने युवावस्था में स्वतंत्रता संग्राम में क्रांतिकारी रूप में भाग लिया था, ठीक है। बाद में ये न्यूट्रल पड़ गए थे। चलिए 55 देखते हैं हम लोग। प्रशासन में भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाने तथा कुशलता लाने हेतु किसने प्रशासनिक अधिकारियों के वेतन में अत्यधिक वृद्धि की थी? तो ये अत्यधिक वृद्धि किसने करी थी अगर हम बात कर ले, ध्यान दीजिएगा, तो प्रशासन में भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाने के लिए वॉरेन हेस्टिंग और लॉर्ड कार्नवेलिस, इन दोनों ने ही, हेस्टिंग्स ने और कार्नवेलिस ने, ठीक है, इन दोनों ने ही इसके ऊपर काम किया था, तो हमारा ई हो जाएगा। छप्पन, भारतीय परिसीमन समिति का गठन किसके समय किया गया था? तो भारतीय परिसीमन समिति का गठन किया गया था विलियम बेंटिक के द्वारा, सी हमारा करेक्ट हो जाएगा, सॉरी लॉर्ड विलिंगटन के द्वारा, मैंने विलियम बेंटिक बोल दिया, माफ करिएगा। 57 देखते हैं हम लोग।
भारतीय इतिहास संदर्भ में द्वैध शासन डायर्ची सिद्धांत किसने निर्दिष्ट कर, करता है, किसे निर्दिष्ट करता है? ध्यान दीजिएगा, ये निर्दिष्ट करता है प्रांतों को प्रतियोजित विषयों को दो वर्गों में विभाजन करने को लेकर। डी एब्सोल्यूट करेक्ट होगा हमारा। नेक्स्ट है 58। ओके, निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा बर्मा को भारत से अलग किया गया था? तो बर्मा को जो है भारत से अलग किया गया भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा। 59, निम्नलिखित में से कौन 18वीं शताब्दी में अवध राज्य का संस्थापक था? देखिएगा, अवध राज्य का संस्थापक इनमें से कौन था? तो सरफराज खां था। ओके, अवध का स्वायत्त राज का संस्थापक शहादत खां और वरानुल मुल्क को माना जाता है। उसने, माफ कीजिएगा यहाँ पे, यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ा गया, मैं, मैंने 59 का डी बोल दिया है, एक्सट्रीमली सॉरी, शहादत खां हो जाएगा, ठीक है ना, शहादत खां हो जाएगा, सरफराज खां मैंने बोल दिया, माफ कीजिएगा, शहादत खां हो जाएगा, बी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। ओके, एक्सट्रीमली सॉरी, इस पर थोड़ा सा आप लोग इसको करेक्शन कर लीजिएगा, ठीक है ना। 60 देखते हैं हम लोग, भारत में अंग्रेजी कंपनी के व्यापारिक गतिविधियों का प्रथम केंद्र कौन सा था? तो व्यापारिक गतिविधियों का प्रथम केंद्र कौन था? देखिए सूरत था। 61, भारत में ब्रिटिश राजनीतिक सत्ता का आरंभ किस युद्ध से माना जाता है? ये माना जाता है, देखिएगा, प्लासी के युद्ध से। तो 61 का सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। प्लासी का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन में जो है ये प्लासी का युद्ध हुआ था, तो हमारा सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चलिए 62 हम लोग देखते हैं। देखिए सालबाई की संधि का संबंध किस युद्ध से है? सालबाई की संधि, देखिए इसका संबंध जो है प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध से है, सालबाई की संधि, बी करेक्ट होगा। तिरसठ, निम्नलिखित में से किसने राय विलय का सिद्धांत, सॉरी राज विलय का सिद्धांत यानी डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को लागू किया था? तो राज विलय का जो सिद्धांत है ये लाया कौन? Lord Dalhousie, C absolute correct हो जाएगा। चौसठ देखिएगा, निम्नलिखित में से किसने सत्रह सौ तिरानवे में बंगाल के चिरस्थायी बंदोबस्त की शुरुआत की थी? तो बंगाल के चिरस्थायी बंदोबस्त को शुरू किया था कौन? कार्नवेलिस, ए करेक्ट होगा। 65, 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में भारत किसका एक सबसे बड़ा उत्पादक तथा निर्यातक देश था? तो भारत, ध्यान दीजिएगा, 19वीं सदी के उत्तरार्ध में बॉम्बे, कलकत्ता और मद्रास में स्थित इंडो यूरोपियन फॉर्मों में कपास, गेहूं, इंडिगो, चावल, अफीम, इन सब का बहुत मात्रा में निर्यात होता था, ठीक है। गेहूं, चावल, सूती, अफीम, चीनी, ये सब, तो हमारा ई हो जाएगा एक से अधिक, ठीक है ना। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। हम लोग 66 देखिएगा, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत में गवर्नर जनरल कौन था? तो उस समय भारत में गवर्नर जनरल देखिए लॉर्ड कैनिंग था, ये करेक्ट होगा। सड़सठ, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का आरंभ कहाँ से हुआ था? देखिए इसका आरंभ जो है मेरठ से हुआ था, डी करेक्ट होगा। अड़सठ, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान अंग्रेजों ने सबसे पहले किस शहर पर दोबारा कब्जा किया था? तो उन्होंने दोबारा कब्जा किया था देखिए दिल्ली के ऊपर में, सी सही हो जाएगा हमारा। उनहत्तर, थियोसोफिकल सोसाइटी का नेतृत्व किसने किया था? देखिए थियोसोफिकल सोसाइटी का नेतृत्व की बात कर ले, ये एनी बेसेंट जी के द्वारा हुआ था, सी करेक्ट होगा। सत्तर, अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को गैर कानूनी किसने घोषित किया था? तो सती प्रथा को गैर कानूनी घोषित किया था देखिए विलियम बेंटिक ने, बी एब्सोल्यूट करेक्ट हमारा यहाँ हो जाएगा। इकहत्तर, ईश्वर चंद्र विद्यासागर द्वारा चलाए गए सामाजिक सुधार आंदोलन में प्रमुख था क्या चीज? तो इसमें जो प्रमुख था देखिए विधवा पुनर्विवाह था मेन। बहत्तर, भारतीय पुनर्जागरण का प्रथम नेता किसे कहा जाता है? तो भारतीय पुनर्जागरण का प्रथम नेता जो है देखिए राजा राम मोहन रॉय को कहा जाता है। क्लियर। तिहत्तर देखिए, अठारह सौ सत्रह में कलकत्ता में प्रसिद्ध हिंदू कॉलेज की स्थापना किसने की थी? तो इसकी स्थापना किसने की थी? ये किया था डेविड हेयर ने। ओके, कलकत्ता में प्रसिद्ध जो हिंदू कॉलेज है इसकी स्थापना अठारह सौ सत्रह में डेविड हेयर ने करा था। चौहत्तर देखिएगा, महाराष्ट्र के किस समाज सुधारक को लोकहितवादी उपनाम से जाना जाता है? तो लोकहितवादी के उपनाम से जाना जाता है देखिए गोपाल हरि देशमुख जी को। बी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। 75, आर्य समाज संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो आर्य समाज के संदर्भ में जो सही की अगर हम बात कर लें, ओके, तो आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती ने 1875 में किया था, सही बात है। मथुरा के स्वामी विरजानंद की प्रेरणा से इन्होंने ऐसा किया था और उनके द्वारा रचित पुस्तक सत्यार्थ प्रकाश है। आर्य समाज वैदिक परंपरा में विश्वास करते हैं, मूर्ति पूजा, अवतारवाद, बलि कर्मकांड और अंधविश्वास के खिलाफ इन्होंने संघर्ष किया था। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, इनका प्रभाव जो है अगर हम बात कर लें 75 का हमारा ई हो जाएगा। ठीक है ना, तो इनमें से कोई भी इनमें नहीं होगा सही। छिहत्तर, दयानंद एंग्लो वैदिक विद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई? इसकी स्थापना जो है दयानंद एंग्लो वैदिक अगर हम बात करें तो ये समाज में शिक्षा व्यवस्था को नई दिशा देने के लिए दयानंद एंग्लो वैदिक की स्थापना की गई और हंसराज एवं लाला लाजपत राय के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। लेखराम और मुंशीराम के द्वारा गुरुकुल कांगड़ी की स्थापना की गई थी। ठीक है, इसलिए हमारा ई हो जाएगा। तो हंसराज और लाला लाजपत राय दोनों हो जाएंगे हमारे। ठीक है, 77 देखते हैं हम लोग। देखिएगा, सर विलियम जोन्स ने निम्नलिखित में से किसका अंग्रेजी में अनुवाद किया था? तो सर विलियम जोन्स ने अंग्रेजी में अनुवाद किया था किसका?
अभिज्ञान शकुंतलम का सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट 78, भारत में इतिहास का पहला सुव्यवस्थित इतिहास निम्नलिखित में से किस विद्वान ने तैयार किया था? तो इतिहास का सुव्यवस्थित इतिहास जो है ये विंसेंट आर्थर स्मिथ ने स्टार्ट या तैयार किया था। ओके, 79, कांग्रेस का महल भड़भड़ा रहा है और भारत में रहते हुए मेरी मुख्य महत्वाकांक्षा यह है कि मैं शांति से, शांति के साथ इसे मरने में सहयोग दे सकूं। ये किसका स्टेटमेंट है? देखिएगा, स्टेटमेंट था लॉर्ड कर्जन का। सी करेक्ट होगा। 80, 80 नंबर, थोड़ा सा ये ब्लर टाइप का है, मैं बोल रहा हूं आप लोग बस कंसंट्रेट कीजिएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा किस अधिवेशन में सबसे पहले स्वशासन या स्वराज की मांग को ब्रिटिश सरकार के सामने रखा गया था? ये मांग को रखा गया था देखिएगा कलकत्ता अधिवेशन में 1906 में, ठीक है, ए करेक्ट होगा। ओके, नेक्स्ट है हमारा 81, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के दौरान पहली बार वंदे मातरम का व्यापक स्तर पर प्रयोग किया गया? तो इसका व्यापक स्तर पर जो पहली बार यूज किया गया था देखिए स्वदेशी आंदोलन टाइम में किया गया था, ए करेक्ट होगा। 82 देखिएगा, निम्नलिखित में से किसको सामान्यतः पंजाब केसरी कहा जाता है? तो पंजाब केसरी किसको नॉर्मली कहा जाता है अगर हम बात कर ले तो ये कहा जाता है लाला लाजपत राय जी को, ये करेक्ट होगा। 83, अभिनव भारत नाम से क्रांतिकारियों के लिए गुप्त संगठन का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? देखिए इसका निर्माण जो है अगर हम बात कर ले ये किया गया था बी डी सावरकर जी के द्वारा, अभिनव भारत। ओके, तो हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, 83 का ए करेक्ट हो जाएगा। 84 हम लोग देखते हैं क्या है, अल हिलाल नामक समाचार पत्र का प्रकाशन किसने स्टार्ट किया था? अल हिलाल ये स्टार्ट किया था मौलाना अबुल कलाम जी ने, डी करेक्ट होगा। 85, इनमें से किसने अपनी रचनाओं में विभाजन के बारे में नहीं लिखा है? तो विभाजन के बारे में किसने नहीं लिखा है? ओके, तो बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने अपने रचनाओं में विभाजन के बारे में उल्लेख कभी नहीं किया है। 86, आजाद हिंद फौज यानी कि इंडियन नेशनल आर्मी का गठन किसके या किसके विरुद्ध लड़ने के लिए किया गया था? इसका गठन किया गया था भारत में ब्रिटिश के विरुद्ध लड़ने के लिए, ठीक है। तो 86 का हमारा बी करेक्ट हो जाता है। 87 देखते हैं, पाकिस्तान शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? सबसे पहले इस वर्ड का यूज किया था चौधरी रहमत अली जी ने, बी करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए भाई, तो पाकिस्तान जो है ध्यान रखिएगा, पाकिस्तान कैसे बना? तो पाकिस्तान यानी कि पंजाब, अफगानिस्तान, कश्मीर, सिंध तथा बलूचिस्तान मिलके पाकिस्तान इन्होंने बनाया था। और इन्होंने देखिए कैम्ब्रिज में ये पढ़ाई कर रहे थे और ये पंजाबी मुसलमान छात्र थे। और रहमत अली ने 1933 और 1935 में अपने दो बार इन्होंने लेख लिखा, उसमें इसका जो है काफ़ी जिक्र किया था, ठीक है।
88 देखते हैं, अलीगढ़ में जामिया मिलिया इस्लामिया यानी राष्ट्रीय मुस्लिम विश्वविद्यालय, बिहार विद्यापीठ, काशी विद्यापीठ और गुजरात विद्यापीठ की स्थापना किन जन आंदोलन दौरान हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी असहयोग आंदोलन दौरान, बी करेक्ट होगा। 89 देखिएगा, स्वराज पार्टी के संस्थापक कौन थे? स्वराज पार्टी के संस्थापक की बात कर लें, ये देखिए राजेंद्र प्रसाद जी थे, सी करेक्ट होगा। 90 किन संगठनों के द्वारा 1928 में पेश नेहरू रिपोर्ट का विरोध किया गया था? तो नेहरू रिपोर्ट का जो है विरोध किया गया था, अगर हम बात कर ले, देखिए नेहरू रिपोर्ट को सर्वसम्मति से पास किया गया था, लेकिन मुस्लिम लीग, हिंदू महासभा और सिख लीग जैसे सांप्रदायिक रुझान वाले संगठनों के नेताओं ने इसका विरोध किया था। ठीक है, तो सिख लीग हो गया, मुस्लिम लीग, हिंदू महासभा, तो हमारा ई एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। 91 1935 के भारत सरकार कानून के अंतर्गत फरवरी 1937 में हुई प्रांतीय चुनाव में कांग्रेस ने कितने प्रांतों में अपनी सरकार बनाई थी? ध्यान दीजिएगा, कांग्रेस जो है, है ना, कांग्रेस ने भाई 9 प्रांतों में अपनी सरकार बनाई थी, डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए भाई 91 का हो गया हमारा। 92 देखते हैं हम लोग। 92 है, भारत छोड़ो आंदोलन दौरान किन जगहों पर समानांतर सरकार की स्थापना की गई थी? तो समानांतर सरकार की स्थापना भारत छोड़ो आंदोलन दौरान जो है देखिए बिहार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, महाराष्ट्र के अनेक भागों में ब्रिटिश शासन लुप्त हो गया था और फिर पूर्वी उत्तर प्रदेश के बलिया जिले में, बंगाल के मिदनापुर जिले में तम, तामलुक और बम्बई के सतारा जिले जैसे कुछ क्षेत्र में क्रांतिकारी क्रांतिकारियों ने समानांतर सरकार बना ली थी। ठीक है, तो बलिया हो गया, मिदनापुर हो गया, इन सब एरिया में इन्होंने बना लिया था, तो ई हमारा करेक्ट हो जाएगा। 93 भारत की स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? ब्रिटेन का प्रधानमंत्री तब थे क्लीमेंट एटली, जब भारत आज़ाद हुआ था। ठीक है, चलिए 94 नेहरू रिपोर्ट तैयार करने वाली कमेटी के सदस्यों में शामिल कौन थे? तो इनमें शामिल थे, ध्यान रखिएगा, अगर हम बात करें सुभाष चंद्र बोस, तेज बहादुर सप्रू, ठीक है, तेज बहादुर सप्रू, सुभाष चंद्र बोस, अली इमाम, ठीक है, तो ये लोग जो है इसमें सम्मिलित थे, ये हमारा करेक्ट होगा। 95 निम्नलिखित में से किसने चटगांव शस्त्रागार हमले का नेतृत्व किया था? तो देखिए चटगांव शस्त्रागार हमले का नेतृत्व किया था इंडियन रिपब्लिकन आर्मी ने। ठीक है, ओके, सूर्य सेन इनमें थे, तो सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। चलिए 96 देखते हैं। 96 गांधी जी ने अपनी रणनीति सविनय अवज्ञा आंदोलन या सविनय अवज्ञा का प्रयोग किया, तो इन्होंने सविनय अवज्ञा का जो यूज इन्होंने किया था, देखिए चंपारण आंदोलन टाइम में किया था, ये करेक्ट होगा। 97 निम्नलिखित में से कौन काकोरी षड्यंत्र का हिस्सा था? काकोरी षड्यंत्र का हिस्सा की बात कर ले भाई, ठीक है, ध्यान दीजिए, काकोरी षड्यंत्र एक ट्रेन डकैती थी जो चलती ट्रेन में 9 अगस्त उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ पच्चीस में जो है लखनऊ सहारनपुर रेलवे लाइन पर काकोरी नामक स्थान पर यह लूट घटित हुई थी। इसके अंदर रामप्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खां, राजेंद्र लहरी, चंद्रशेखर आजाद, रोशन सिंह, ये सब इसमें सम्मिलित थे। ठीक है, तो हमारा ई एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। चलिए भाई 98, भारत के विभाजन समय निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष था? तो इस समय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? तो जे बी कृपलानी जी थे। 99, निम्नलिखित में से कौन सी घटना सबसे पहले घटित हुई? सबसे पहले जो घटना घटित हुई, अगर हम उसकी बात कर लें भाई, हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी की स्थापना, ओके, ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए भाई, कब ये हुआ था स्थापना, जल्दी से आप लोग बता दीजिए कमेंट करके। 100 देखते हैं, थोड़ा सा ब्लर है, आप लोग बस कंसंट्रेट कीजिएगा मैं जो बोल रहा हूँ। भगत सिंह के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? इनके बारे में जो गलत कथन की बात कर ले, ओके, गलत कथन है, देखिए सांप्रदायिकता को लेकर तटस्थ थे, तो हमारा ए करेक्ट होगा। 101, भारत में रेलवे लाइन का विकास किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ था? तो रेलवे लाइन का विकास जो है ध्यान दीजिएगा ये हुआ था डलहौजी कार्यकाल में, बी करेक्ट होगा। 102, भारत में सबसे पहले हाईकोर्ट की स्थापना किन जगहों पर की गई? तो हाईकोर्ट की स्थापना सबसे पहले जो है भारत में देखिए मद्रास में मद्रास में जो है सबसे पहले किया गया था, ओके, ध्यान रखिएगा, है ना। चलिए भाई, तो अठारह सौ बिरासी में लॉर्ड रिपन की सरकार ने स्थानीय सुशासन की, एक सेकेंड, 102 है ना, ओके, 102 का ई हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा ई हो जाएगा, मद्रास हो जाएगा, कलकत्ता, बम्बई हो जाएगा, ई हमारा करेक्ट हो जाएगा, ओके, 102 का हमारा ई करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। 103, भारत में स्थानीय स्वशासन, स्वशासन का आरंभ किस वायसराय के काल में हुआ था? तो स्थानीय स्वशासन का आरंभ जो है, ठीक है, ये लॉर्ड रिपन के टाइम में हुआ था, सी करेक्ट हो जाएगा। चलिए भाई 104 देखते हैं हम लोग, किसने, किसके कार्यकाल में अंग्रेजी भारतीय प्रशासन की सहकारी भाषा बनी? तो ये किसके कार्यकाल में बना था? ये बना था देखिए लॉर्ड विलियम बेंटिक के टाइम में, सी करेक्ट होगा। 105, भारत ने जिस समय रॉलेट एक्ट लागू किया उस समय यहाँ का वायसराय कौन था? तो रॉलेट एक्ट जब लागू हुआ उस समय यहाँ का वायसराय देखिए चेम्सफोर्ड था, बी करेक्ट होगा। 106, चलिए 106 देखिए, भारतीय शासन अधिनियम 1935 के द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्ति किसने, आ, किसे दी गई है? तो ये संघ में अवशिष्ट शक्ति जो है ध्यान रखिएगा ये दिया गया है गवर्नर जनरल को, बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, 1935 के द्वारा। 107 देखते हैं, मार्टेंग्यू चेम्सफोर्ड प्रस्ताव किससे संबंधित था? तो ये प्रस्ताव संबंधित था सर्वाधिक संवैधानिक सुधार से, डी करेक्ट होगा। 108, किस एक्ट के तहत भारतीय व्यापार पर ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार समाप्त कर सभी ब्रिटिश नागरिकों को भारत के साथ व्यापार करने की छूट दी गई? तो ये जो है छूट दिया गया था देखिए 1913 के चार्टर एक्ट के द्वारा, ठीक है। 109, भारतीय सचिव का पद निम्नलिखित में से किसके द्वारा बनाया गया था? ये पद जो है बनाया गया था देखिए अठारह सौ अट्ठावन का भारत शासन अधिनियम के द्वारा, 110, बंगाल के नवाबों का सही कालक्रम निम्नलिखित में से कौन सा है? तो ये सही कालक्रम की बात कर लें, ओके, तो मुर्शिद कुली खां, सुजाउद्दीन, अलीवर्दी खां, फिर सिराजुद्दौला, बी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाता है। 111, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में अपनी कारखाना सबसे पहले कहाँ स्थापित किया था? इन्होंने सबसे पहले अपना कारखाना स्थापित किया था सूरत के अंदर में। बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 1664 में इन्होंने सबसे पहले अपना कारखाना स्टार्ट किया था। 112, 18वीं शताब्दी के मध्य इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा बंगाल से निर्यातित प्रमुख पुण्य पदार्थ स्टेपल कमोडिटीज क्या थे? तो ये स्टेपल कमोडिटीज की बात कर लें, ओके, तो 18वीं शताब्दी के दौरान मध्य ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा बंगाल से स्टेप जो है निर्यात प्रमुख पदार्थ था कपास, रेशम, शेरा, नील और अफीम, ठीक है, यही स्टेपल कमोडिटीज थे, ठीक है, तो हमारा ई एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाता है। 113 देखिएगा क्या बोल रहा है 113 में, कौन सा अंग्रेजी अधिकारी 1615 में जहांगीर से मिलकर मुगल साम्राज्य के सभी भागों में व्यापार करने के लिए फैक्ट्री खोलने का अधिकार देने वाला एक शाही फरमान जारी करने में सफल रहा था? ठीक है, तो ये सफलता मिली थी सर थॉमस रो को, बी करेक्ट होगा। चलिए 114, राज अपहरण नीति एक ऐसी नीति थी जिसका उद्देश्य था, तो इसका जो राज अपहरण नीति का जो उद्देश्य था वो था अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी की राज क्षेत्र सीमाओं को बढ़ाना, डी करेक्ट होगा। 115, लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को सबसे पहले किस शासक ने स्वीकार किया था? <coughs> माफी चाहूंगा, सबसे पहले स्वीकार किया था देखिएगा हैदराबाद के निजाम ने, ए करेक्ट हो जाएगा। 116, कैली, कैलिको निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? कैलिको, ठीक है, कैलिको जो ये शब्द है ये किससे रिलेटेड है? देखिएगा कैलिको, कैलिको जो वर्ड है ये एक भारतीय कपड़ा था जिसे अंग्रेजी यूरोपियों को निर्यात करते थे और यहाँ से कैलिको कहा जाता था, ठीक है, तो हमारा सी करेक्ट, करेक्ट हो जाएगा, भारत से यूरोप को निर्यात कपड़ा था ये कैलिको। 117, 19वीं व 20वीं सदी में भारत के एकीकरण में किन कारकों का योगदान रहा है? तो ये जो योगदान रहा है, है ना, अगर हम इसकी बात कर लें तो 19वीं और 20वीं सदी में जो है भारत में एकीकरण हुआ हो चुका था और यह एक राष्ट्र के रूप में उभर चुका था भारत। अंग्रेजों ने धीरे धीरे पूरे देश में सरकार की एक समान आधुनिक प्रणाली लागू कर दी और इस तरह उसका प्रशासनिक एकीकरण हो चुका था। इसके अलावा रेलवे, तार व एकीकृत डाक व्यवस्था भी जो देश को एकजुट बना दिया था, ठीक है, तो रेलवे हो जाएगा, डाक व्यवस्था हो जाएगा, तार हो जाएगा, ओके, तो हमारा ई हो जाएगा एक से अधिक।
एक सौ अठारह, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तात्कालिक कारण क्या था? तो इसका तात्कालिक कारण की बात कर ले वो था धार्मिक। 119 देवेंद्रनाथ ठाकुर किस संगठन के स्थापना की गई, देवेंद्रनाथ ठाकुर के द्वारा किस संगठन की स्थापना की गई थी? तो इनके द्वारा जो स्थापना की गई थी वो तत्वबोधिनी सभा की गई थी। 120 अखिल भारतीय अनुसूचित जाति महासंघ की स्थापना किसके द्वारा की गई? इसकी स्थापना की बात कर ले, देखिए ये भीमराव अंबेडकर जी के द्वारा इसकी स्थापना करी गई थी। 121 देखिए लॉर्ड वेलेजली ने 1800 में कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज किस उद्देश्य हेतु खोला था? इन्होंने ये खोला था सिविल सेवा के युवाओं के प्रशिक्षण के लिए। बी करेक्ट होगा। 122 महात्मा गांधी द्वारा 1940 में प्रारंभ किए गए व्यक्तिगत सत्याग्रह की प्रथम महिला सत्याग्रही कौन थी? तो प्रथम महिला सत्याग्रही की बात कर ले तो ध्यान दीजिएगा, प्रथम महिला सत्याग्रही सरोजिनी नायडू थी। ओके, हमारा यहाँ पे ऑप्शन है नहीं सरोजिनी नायडू, तो हमारा ई करेक्ट हो जाएगा। बात हो रहा है प्रथम महिला सत्याग्रही सरोजिनी नायडू हो जाएगा हमारा। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ठीक है, आप लोग इसको ध्यान रखिएगा, सरोजिनी नायडू। ठीक है, चलिए भाई आगे बढ़ते हैं हम लोग। 123 सबसे पहले किस मुगल सम्राट ने ब्रिटिश के विरुद्ध संघर्ष किया था? तो ब्रिटिशों के विरुद्ध सबसे पहले संघर्ष किया था औरंगजेब ने। सी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। 124 देखते हैं हम लोग। 124 क्या बोल रहा है? दक्कन दंगा आयोग का संबंध किससे था? दक्कन दंगा आयोग का जो संबंध है, ध्यान दीजिएगा भाई, ये था किसानों की ऋणग्रस्तता से। 125 1859 के नील विद्रोह के बारे में कौन सा कथन सही है? इसके बारे में जो सही कथन की बात कर लें, बंगाल के बुद्धिजीवी ने इसे बढ़ावा दिया था। ठीक है, तो हमारा सी यहाँ पे बात कर लें सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए 126 देखिए, प्रांतों में उत्तरदायी शासन की स्थापना के लिए द्वैध शासन की शुरुआत हुई। देखिए तो इसमें जो द्वैध शासन की शुरुआत हुई थी, ओके, ये 1919 के भारत शासन अधिनियम के द्वारा हुआ था। 127 भारत सरकार ने 1833 में किसकी अध्यक्षता में भारतीय कानूनों को संहिताबद्ध करने के लिए एक विधि आयोग का गठन किया था? तो उन्होंने विधि आयोग का जो गठन किया था, ठीक है, मैकाले के मैकाले समिति के अनुशंसा पे इन्होंने करी थी। तो 127 का डी हमारा सही हो जाएगा। 128 निम्नलिखित में से कौन सुमेलित यहाँ नहीं है? ओके, देखिएगा हमारा यहाँ पे डी हो जाएगा, लॉर्ड हेस्टिंग बैरकपुर का सैन्य विद्रोह ये रिलेटेड नहीं है। ओके, बैरकपुर का सैन्य विद्रोह लॉर्ड एमहर्स्ट के समय हुआ था, ना कि हेस्टिंग्स के समय। एक सौ उनतीस भारत में नागरिक सेवा का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो नागरिक सेवा का जन्मदाता जो है देखिए लॉर्ड कॉर्नवालिस को माना जाता है, ये करेक्ट होगा।
130, भारतीय इतिहास संदर्भ में डिक्की बर्ड प्लान संबंधित है किससे? देखिए डिक्की बर्ड प्लान जो है ये रिलेटेड है भारत के विभाजन से, डिक्की बर्ड प्लान। ओके, 131, निम्नलिखित में से किसने खिलाफत आंदोलन संबंध में कहा था कि हिंदू और मुसलमानों में एकता स्थापित करने का ऐसा अवसर 100 वर्षों तक नहीं मिलेगा? देखिएगा ये स्टेटमेंट था महात्मा गांधी जी का, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा खिलाफत आंदोलन टाइम में, ठीक है। मुस्लिम लीग के द्वारा एक प्रस्ताव पास कर पृथक मुस्लिम राष्ट्र की मांग कब की गई? तो ये मांग किया गया था, ध्यान रखिएगा, 1940 में, ये करेक्ट होगा। नेक्स्ट है हमारा 133, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, इसके लेखक मोहम्मद इकबाल ने मुस्लिम लीग के किस अधिवेशन में उत्तर पश्चिमी भारतीय मुस्लिम राज्य के निर्माण पर बल दिया था? तो ये इन्होंने बल दिया था कब? ये दिया था 1930 में, बी करेक्ट होगा। 134, इनमें से किसने अप्रैल 1930 में नमक कानून तोड़ने के लिए तंजौर तट पर एक अभियान संगठित किया था? तो ये अभियान किसने संगठित किया था? देखिएगा सी राजगोपालाचारी ने किया था, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 135, देखिए 1942 में प्रति सरकार का आरंभ हुआ था, 1942 में जो है प्रति सरकार का आरंभ हुआ था, ये हुआ था देखिए महाराष्ट्र के सतारा में, डी करेक्ट हो जाएगा, प्रांतीय सरकार हो जाएगा, ठीक है। ओके, चौरा चौरी घटना किसके स्थान से संबंधित है, किस स्थान से या किसके स्थान से संबंधित है? तो चौरा चौरी घटना जो है देखिए असहयोग आंदोलन से रिलेटेड है चौरा चौरी। ओके, 1922 में 5 फरवरी 1922 को जो है ये चौरा चौरी नामक स्थान पे एक ट्रेन को लूटा गया और फिर उन्नीस सौ बा-, पाँच फरवरी 1922 को हुआ क्या, चौरा चौरी नामक स्थान पे जो हुआ क्या कि कुछ पुलिस वालों को जो है पुलिस थाने के अंदर में ही जिंदा जला दिया गया। तो उसके बाद असहयोग आंदोलन गांधी जी ने कॉल ऑफ कर दिया, तो उसी से ये रिलेटेड है, ठीक है। चलिए 137, सुभाष चंद्र बोस ने निम्नलिखित में से किस देश में आज़ाद हिंद रेडियो शुरू किया था? तो आज़ाद हिंद रेडियो इन्होंने स्टार्ट किया था जर्मनी के अंदर में, सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 138, निम्नलिखित में से कौन हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन संबंधित थे? कौन संबंधित थे भाई? तो ये रिलेटेड थे भगत सिंह जी, सी हमारा सत्य हो जाएगा। एक सौ उनचालीस, खिलाफत आंदोलन क्यों शुरू हुआ? ओके, खिलाफत आंदोलन जो है क्यों स्टार्ट हुआ, यहाँ पे ये बोला जा रहा है। देखिए खिलाफत आंदोलन जो है ये स्टार्ट हुआ था खलीफा की प्रभुत्ता को संरक्षित करने के लिए, बी करेक्ट होगा। ओके, चलिए 140, गांधी जी का चंपारण सत्याग्रह किसकी समस्याओं का समाधान संबंधित था? तो इनका चंपारण सत्याग्रह जो है गांधी जी का ये रिलेटेड था बिहार के नील उत्पादक किसानों के लिए। 141, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? मुस्लिम लीग की स्थापना जो है देखिएगा 1906 में हुआ था, सी हमारा सही हो जाएगा। एक सौ बयालीस देखते हैं हम लोग। एक सौ बयालीस, विभाजन विरोधी आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन दौरान किसने राजनीतिक स्वतंत्रता किसी राष्ट्र के प्राणवायु का प्राणवायु है इसका नारा दिया था? राजनीतिक स्वतंत्रता किसी राष्ट्र की प्राणवायु है, ये नारा जो है अगर हम बात कर लें ये दिया था अरविंदो घोष ने। सी करेक्ट हो जाएगा। एक सौ तैंतालीस देखिए, दीनबंधु मित्र के नील दर्पण यानी ब्लू मिरर का अंग्रेजी में अनुवाद किसके द्वारा किया गया था? तो इसका अंग्रेजी में अनुवाद किया गया था माइकल मधुसूदन दत्त के द्वारा। ओके, एक सौ चौवालीस, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के कारण भारतीय कांग्रेस का विभाजन हुआ जिसके परिणाम स्वरूप नरम दल और गरम दल का उद्भव हुआ था? तो नरम दल और गरम दल का जो उद्भव हुआ उद्भव हुआ देखिए वह स्वदेशी आंदोलन टाइम में हुआ था, तो ए हमारा यहाँ सही हो जाता है। एक सौ पैंतालीस देखिए, प्राथमिक शिक्षा को अनिवार्य बनाने का प्रस्ताव इंपीरियल काउंसिल में सबसे पहले निम्नलिखित में से किसके द्वारा रखा गया था? ये सबसे पहले रखा गया था देखिए गोपाल कृष्ण गोखले जी के द्वारा, ये करेक्ट होगा। एक सौ छियालीस, औपनिवेशिक काल में अधोगामी स्वयं निस्यंदन सिद्धांत यानी डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन का संबंध किससे था? देखिएगा इसका संबंध किससे था? शिक्षा से था। डी करेक्ट होगा। ठीक है, चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। एक सौ सैंतालीस, श्री नारायण गुरु जी ने जाति प्रथा के खिलाफ जीवन भर अपना संघर्ष भारत के किस क्षेत्र में चलाया? इन्होंने अपना जीवन भर संघर्ष जो है देखिए भारत के केरल में चलाया था। ए करेक्ट हो जाएगा। 148, भारत में सबसे पहले किसने निचली जातियों की लड़कियों के लिए स्कूल खोले? तो भारत में सबसे पहले निचली जातियों के स्कूल लड़कियों के लिए जो स्कूल खोला था वो ज्योतिबा फुले जी थे। बी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। एक सौ उनचास देखते हैं हम लोग, रहनुमाई मजदयान सभा किस संबंध या किस धर्म सुधार से संबंधित है? देखिएगा ये संबंधित है पारसी धर्म के सुधार से, रहनुमाई मजदयान सभा। ओके, तो ये पारसी धर्म से संबंधित है और अठारह सौ इक्यावन में जो है इसका स्टार्ट दादा भाई नौरोजी ने करा था। कब? अठारह सौ इक्यावन में, है ना, दादा भाई नौरोजी ने। चलिए आज का हमारा आखिरी सवाल सेट नंबर दो से। देखिए निम्नलिखित में से किस राज्य में सिंगफो विद्रोह हुआ था? सिंगफो विद्रोह, सिंगफो विद्रोह जो है ध्यान दीजिएगा ये असम में हुआ था। सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था हमारा सेट नंबर दो। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। कमेंट करके अपने स्कोर हमारे साथ डेफिनेटली ही शेयर करिए। And if you like the video then do like the video, and if you like our channel और ऐसे कंटेंट आपको रेगुलर चाहिए then do subscribe also. Okay, तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। Till then take care, bye bye. कल मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ।